गाइस, कैसे हैं आप? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to create clone app in Vivo Y17s। So guys, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं वीवो के इस डिवाइस में आप किस तरीके से क्लोन ऐप कर सकते हैं, डबल एप्लीकेशन कर सकते हैं। सो गाइस, वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है, जिससे कि आपको हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So guys, without any waste time let's go start video. First of all यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग्स पर। इसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेना है नीचे की ओर, और यहाँ पर आपको मिल जाता है ऐप्स, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है, यहाँ आपको मिल जाता है app clone, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सारे एप्लीकेशन आ जाते हैं। इनमें से कौन कौन से एप्लीकेशन डबल करना चाहते हैं वो यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे कि फेसबुक को कर लेते हैं, तो यहाँ पर इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद यहाँ पर क्लोनिंग ऐप यहाँ पर क्रिएट हो रहा है आपका डबल एप्लीकेशन। इसे बनने में एक दो मिनट का टाइम लग सकता है या दस पाँच सेकंड का ही टाइम लगता है। ओके, उसके बाद यहाँ पर आपके सामने ऐप फ़ोन पे आ जाता है, फ़ोन पे ऑन कर लिया। इसके बाद यहाँ पर नेटफ्लिक्स कर लेते हैं। तीन एप्लीकेशन मैंने क्लोन कर ली। ओके, तो यहाँ पर सिंपली बैक चले जाते हैं। बैक जाने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि हमारा एक फ़ोन पे ये है, फ़ोन पे और फ़ोन पे। ओके, यहाँ पर ये है एक फेसबुक, फेसबुक। ओके, यहाँ पर नेटफ्लिक्स और ये नेटफ्लिक्स। तो यहाँ पर इस तरीके से आप अपने फ़ोन में क्लोन ऐप कर सकते हैं। सो गाइस, आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ से वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।